बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री बाबा दयाराम साहिब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज श्री ज्वारदास साहिब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज श्री राम रतन दास साहिब आपकी सदा ही जय। श्री वंदो सतगुरु चरण को करूँ सो प्रेम प्रणाम। आशो भरण मंगल करन धनी श्री देवचंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति श्री मेहराज सुना। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूँ प्रणाम। पल पल करूँ प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज़। मैं आधीन करनी नहीं, बाही ग्रहे की लाज। ज्यारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराड़े चढ़े, मन चितव्या कारज सरे। मन चितव्या कारज सरे। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री धामधनी जी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आप सभी उपस्थित हो रहे हैं। आप समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। लाडले सुंदर साथ जी, आप इस ब्रह्मवाणी का रसपान करने के लिए हमारी समीक्षा जी चलाना दिल्ली से, हमारी मीनू जी अश्विनी प्रणामी श्री गंगानगर से, और हमारी किरण जी सेठी श्री गंगानगर से, शेफाली जी खेत्रपाल जयपुर से, कविता जी खेत्रपाल गुड़गावा से और गुड़िया यादव और परमीला जी सिडाना दिल्ली से, अन्नू जी भगत फाजिलका से, साधना जी भावसार गुजरात से और श्री चिमन लाल जी तनेजा, आशा जी तनेजा और हमारी चंचल जी चराया जयपुर से और हमारे राकेश जी सिडाना जयपुर से। आइए लाडले सुंदर साथ जी, आप सभी सुंदर साथ उपस्थित हो रही हैं। <clears throat> समस्त सुंदर साथ के हृदय में विराजमान श्री राज श्यामा जी के श्री चरणों में मेरा कोटान कोट बेर प्रणाम। आइए लाडले सुंदर साथ जी, हम सुरता के द्वारा श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम श्री बंगला जी दरबार में चलते हैं, जहाँ पे हक्की सूरत निष्कलंक बुद्ध अवतार महामती स्वामी श्री प्राणनाथ जी इस समय वाणी चर्चा किया करते हैं, है ना। वही भाव लेके उनके श्री चरणों में साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हुए और भाव के द्वारा देखना है हमें कि श्री बंगला जी में दोनों बाजू भर के पांच हजार सुंदर साथ बैठा है, उनके बीच में हम भी बैठे हैं और हमारे श्रीजी साहेब जी, हमारी आत्मा के दुल्हा, हमारे प्रीतम, हमारे साहेब तखत पर विराजमान होके इस समय ब्रह्मात्माओं को वाणी चर्चा का आनंद दे रहे हैं, है ना। आइए उनके श्री चरणों में अर्जी करें, प्रार्थना करें। एक तमन्ना साहेब मेरी, एक तमन्ना साहेब मेरी, दिल में बसा लूं सूरत तेरी, दिल में बसा लूं सूरत तेरी, एक तमन्ना साहेब मेरी, एक तमन्ना प्रीतम मेरी, दिल में बसा लूं सूरत तेरी, दिल में बसा लूं सूरत तेरी, पल पल इसी को ध्याया करूँ मैं, पल पल तुम्ही को रिझाया करूँ मैं, पिया पिया मुख से गाया करूँ मैं, पिया पिया मुख से गाया करूँ मैं। एक तमन्ना प्रीतम मेरी, एक तमन्ना साहब मेरी, दिल में बसा लूँ सूरत तेरी, दिल में बसा लूँ सूरत तेरी, पल पल इसी को रिझाया करूँ मैं, पल पल तुम्ही को रिझाया करूँ मैं, पिया पिया मुख से गाया करूँ मैं, पिया पिया मुख से गाया करूँ मैं। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। आइए लाडले सुंदर साथ जी, वाणी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। कल हम सुन रहे थे, नख अंगूठे अंगुरियाँ सिफत ना पहुँचे सुकन, आसमान जिमी के बीच में रुयाई में देखे रोशन, एक छोटे नख की रोशनी ऐसा तिनका नूर। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री धामधनी जी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे प्यारे निस्बती सुंदर साथ जी, महान बुद्धि के सागर आप महामती अक्षरातीत धाम के दुल्हा श्री जी साहेब जी, आप महामती इस प्रकरण के अंदर फरमा रहे हैं कि एक छोटे नख की रोशनी ऐसा तिनका नूर, कि श्री राजी महाराज के जो चरण कमल हैं सुंदर साथ जी, जो कल हम सुन रहे थे कि श्री राजी महाराज के चरण कमल एकदम गोरे गोरे, लालगी लिए हुए, नूर से भरे हुए, शीतलता से भरे हुए, है ना, नरम एकदम।
चेतन हैं, बात करते हैं हमारे साथ। ऐसे चरण कमल श्री राजी महाराज के, और वो चरण कमल की जो सबसे छोटी उंगली है ना, और सबसे छोटी उंगली का जो नाखून है ना, महामती जी कह रही हैं कि एक छोटे नख की रोशनी, एक छोटे नाखून की जो रोशनी है, ऐसा तिनका नूर, उसमें से इतना नूर निकल रहा है, इतनी किरणें निकल रही हैं लाडले सुंदर साथ जी, कि आसमान जिमी के बीच में वो किरणें कहाँ जा रही हैं? जिमी से आसमान के अंदर जा रही हैं। इतना तेज, इतना प्रकाश श्री राजी महाराज के चरण कमल की सबसे छोटी उंगली और सबसे छोटे नाखून में से इतना तेज निकल रहा है, इतना प्रकाश निकल रहा है कि वो एक छोटे से उंगली का नाखून जो है ना, जिसके लिए कहा नाखून का नूर जिमी अंबर भरा रहा, नाखून का नूर जिमी अंबर भरा रहा, नीचे से ऊपर ये देखो टकरा रहा, नीचे से ऊपर ये देखो टकरा रहा। नाखून का जो नूर निकल रहा है ना, जो तेज निकल रहा है ना, जो प्रकाश निकल रहा है ना, वो जमीन से लेकर आकाश की तरफ जा रहा है, है ना। और जिमी जरे जरा भई सब सूर, और सारी जमीन के अंदर ऐसे लगा कि राजी महाराज की छोटी उंगली के नाखून में से इतना नूर निकला मानो करोड़ों सूरज उदय हो गए हों परम धाम की जमीन पर। परम धाम की भूमि पर करोड़ों सूर्य का प्रकाश बिखर गया हो, और वो करोड़ों सूर्य का प्रकाश जिमी से लेके कहाँ जा रहा है? आकाश के अंदर जा रहा है। विचार करो सुंदर साथ जी, ये तो एक छोटी अंगुली के नाखून के नूर की बात कर रहे हैं, और फिर कहते हैं दसों अंगुलियों की क्यों कहूं। जब एक छोटे नाखून के अंदर इतना नूर है, इतना तेज निकल रहा है, तो विचार कीजिए सुंदर साथ जी, श्री राजी महाराज के चरण कमल, गोरे गोरे लालिमा लिए हुए चरण कमल, शीतलता से परिपूर्ण चरण कमल, नूर ही नूर निकल रहा है, तेज ही तेज निकल रहा है, इतना प्रकाश, इतनी सुगंधी, है ना। और ऐसे नरम नरम चरण कमल, सब यही सोचा करो कि मेरे हाथ में है राज्य के चरण कमल।
और मैं ही परम धाम की महारानी हूँ और मेरे दुल्हा मेरे प्रीतम श्री राजी महाराज हैं। मैं ही श्यामा जी का अंग हूँ और ये चरण कमल मेरे हाथ में है है ना? और चरण कमलों को हाथ में लेके लाडले सुंदर साची फिर हम चरणों में मत्था टेकें, प्रणाम करें, चरणों को चूमे अच्छे से। और जैसे चूमेंगे चरणों को तो चरणों में से क्या निकल रही है? शीतलता। इतने ठंडे ठंडे चरण कमल हैं, इतने शीतल चरण कमल हैं श्री राजी महाराज के। और उसमें से, चरणों में से खुशबू निकल रही है। इतने कोमल चरण कमल, इतने कोमल चरण कमल में से शीतलता, खुशबू, नरमाई, नूर, चेतनता लिए हुए ये चरण कमल, है ना? मेरा भी परात्म का तन है, जो श्री राजी महाराज के चरणों में बैठा है। बारह वर्ष की मेरी आयु है, श्री राजी की आयु सोलह वर्ष है। और मैं एक बड़ी सुंदर सी, प्यारी सी श्यामा जी का ही स्वरूप, बिल्कुल। क्योंकि श्री इंद्रावती जी ने श्रृंगार रास ग्रंथ के अंदर कहा, एक श्यामा जी ने वर्णमू, बीजो साथ एणी पेरे जान। मैं एक श्यामा जी के स्वरूप का, शोभा का, श्रृंगार का वर्णन कर रही हूँ। सब सुंदर साथ अपने आप को दूसरी श्यामा जी ही समझना। श्यामा जी बन के ही प्रीतम के पास जाना। श्यामा जी बन के ही चरणों को छूना। अपने परात्मा वाले तन को लेके धनी का दीदार करना सुंदर साथ जी। क्योंकि धनी जी मूल मिलावे में फरमाते हैं, ये जो मूल स्वरूप है आपने, जाको कहिए पर सो पर्यात्म को लेके विलसीय संखसम। ये जो मूल स्वरूप है आपने परमधाम के अंदर, ये जो हमारा मूल स्वरूप बैठा है, कितना नाजुक है हमारा स्वरूप। चौथे आसमान की पटरानी है हम, महारानी है, हुबहू श्यामा जी महारानी की कॉपी है हम सुंदर साथ। जैसे श्यामा जी का स्वरूप है, ऐसे ही हमारा स्वरूप है परम धाम के अंदर। और श्री राजी महाराज हमारे प्रीतम, हमारे दुल्हा, हमारे साहेब, उनके चरणों को मैं पकड़ के बैठी हूँ तो उस समय में कितना अपनापन होना चाहिए सुंदर साथ जी, क्योंकि आशिक माशुक दो एक हैं, मैं और राजी दोनों एक हैं। और जब हम अपनी मैं खुदी को मिटा देंगे ना, सिर्फ धनी के अंदर समर्पित हो जाएंगे ना, हम जुदा तब तक हैं सुंदर साथ जी जब तक हम जुदा अपने आप को समझते हैं। जिस दिन हमने समझ लिया कि श्यामा जी नो अंग है सुंदर साथ, हम श्यामा जी के अंग हैं। और श्यामा जी किसका अंग है? श्यामा जी श्री राजी महाराज का अंग है सुंदर साथ जी। और हमें श्यामा जी बन के ही धनी के साथ हास विलास करना है। मैं ही श्यामा जी हूँ परम धाम के अंदर, मेरे ही दुल्हा है, मेरे ही प्रीतम है, है ना। और जब हम ऐसा एहसास करेंगे ना, ऐसा महसूस करेंगे ना सुंदर साथ जी, हम जो सोचते हैं हम वही बनते हैं सुंदर साथ जी। एक बात आप पक्के से गांठ बांध लो, हम जो सोचते हैं ना वो ही हम बन जाते हैं। हमारी सोच ही हमारा रूप ले लेती है। हमें मूल मिलावे के अंदर बैठ के क्या सोचना है कि मैं तो श्यामा जी का अंग हूं, है ना। जैसा स्वरूप श्यामा जी का है ऐसा ही मेरा स्वरूप है। और जैसे एक दुल्हन तो सिर्फ शादी वाले दिन सजती है ना लाडले सुंदर साथ जी, हमारे दुल्हा और हम दुल्हन नित्य प्रति हर रोज हमारे दुल्हा सज धज के हमें स्वीकार करते हैं। आजकल बच्चों की शादियां देखते हैं ना, तो यहाँ के दुल्हा कैसे आगवानी करते हैं, है ना। ये आगवानी तो हमारे परम धाम से चलती आ रही है। श्री राजी महाराज श्यामा जी की आगवानी कैसे करते हैं, है ना। और हम सारा दिन अपने घर में उठते बैठते चलते फिरते घूमते अपने हृदय के अंदर एक स्वरूप रखें, कौन सा? कि मैं प्रीतम की महारानी हूं, मैं ही श्यामा रानी हूं, है ना। मेरे दुल्हा मेरे प्रीतम मुझसे एक पल के लिए भी अलग नहीं है। और ऐसा ही भाव लेके अपने प्रीतम के साथ हास विलास करना है। ऐसा ही भाव लेके धनी के चरण कमल पकड़ने हैं, है ना सुंदर साथ जी।
तेरे इश्क से मैंने तो मांग भरी है, तेरे इश्क से मैंने तो मांग भरी है, पिया तुमने तो मेरी संभाल करी है, पिया तुमने तो मेरी संभाल करी है। तेरे इश्क से मैंने तो मांग भरी है, तेरे इश्क से मैंने। प्रातःकाल तीसरी भूमि में श्री राजी महाराज जब श्यामा जी की मांग भरते हैं ना, छह हजार सखियां राज्जी की तरफ होती हैं, श्री इंद्रावती जी का जुत श्री राज्जी के साथ होता है और श्यामा जी के साथ सुंदरबाई का जुत होता है, है ना। इधर से राज्जी के साथ सिरदार सखी के रूप में थाल लेके श्री इंद्रावती जी खड़ी होती हैं और इधर से श्यामा जी के साथ सुंदरबाई थाल लेके खड़ी होती हैं। और जिस समय में श्री राजी महाराज श्यामा जी महारानी की मांग अपनी अंगूठी में सिंदूर भर के और जब मांग भरते हैं तो उस समय में हमें पूर्ण अनुभव करना है सुंदर साथ जी, पूर्ण अनुभव करना है कि ये सिंदूर मेरी मांग में ही जा रहा है, मेरे दुल्हा मेरे प्रीतम मेरी मांग भर रहे हैं, है ना। तेरे इश्क से मैंने तो मांग भरी है, तेरे इश्क से मैंने तो मांग भरी है, पिया तुमने तो मेरी संभाल करी है, पिया तुमने तो मेरी संभाल करी है। ओ प्यारों से प्यारे, ओ न्यारों से न्यारे, ओ प्यारों से प्यारे, ओ न्यारों से न्यारे, प्राण पिया मेरे प्राण पिया, हो हो प्राण पिया मेरे प्राण पिया। ये चरण कमल पाऊं दर्श में खो जाऊं, ये चरण कमल पाऊँ, दर्श में खो जाऊँ, प्राण पिया मेरे प्राण पिया, हो हो प्राण पिया मेरे प्राण पिया। तो ये चरण कमल का हम दीदार करें, दर्शन करें, प्रैक्टिकल में हम चरण कमल पकड़ें, वास्तव में पकड़ें, अच्छे से पकड़ें, है ना? और ये चरण कमल जब हृदय के अंदर आ जाते हैं ना सुंदर साथ जी, कब आते हैं? श्री जी ने कहा ये कैसे आएँगे? श्री महामत चाहे इन चरण को, कर मनसा वाचा कर मन आए बैठे मेरे सब अंगों, मेरे जीव के यही जीवन। ये चरण कमल अगर चाहती है ना तो कर मनसा वाचा कर मन, मन से, वचन से, कर्म से क्या कर, अपने प्रीतम को रिझा, अपने धनी को रिझा। रोज सोच कि धनी मुझे कैसे मिलेंगे। नित खोजे चरनी चढ़े, नए नए करे विचार, खोज सुहागी ना थके, जो लो पहुँचे ना पार के पार। वो परमात्मा तो रोज खोजती है। नित खोजे चरनी चढ़े, चरनी मीन्स होता है सीढ़ी, वो नित्य प्रति नई सीढ़ी चढ़ती है। और लाडले सुंदर साथ जी, जो खोजेगी तो वही तो पाएगी ना। पिया के पाने की लगन, पिया को पाने की प्यास, पिया के बिना दिल उदास, पिया की यादें दिल में पिरोए हुए, जो रूह सारा दिन तड़फती है ना धनी के लिए, हर पल धनी के लिए तड़फे। इस संसार की तड़फ जब दिल से खत्म हो जाएगी, ये मोह के रिश्तों की फिक्र जब दिल से खत्म हो जाएगी, ये मोह के रिश्तों का लगाव खत्म हो जाएगा, तो लाडले सुंदर साथ जी हमारे हृदय के अंदर सिर्फ श्री राज श्यामा जी होंगे। और जब श्री राज श्यामा जी हृदय के अंदर होंगे ना लाडले सुंदर साथ जी, वो चाहे एक सेकंड, एक मिनट, एक पल का टाइम हो, है ना? उस एक पल के अंदर जब हमें धनी के चरण कमलों का अनुभव होने लगे कि श्री राजी महाराज के चरण कमलों में से कितना प्रकाश निकल रहा है, कितनी ज्योति निकल रही है और प्रकाश निकल के सीधा आकाश के अंदर जा रहा है। थोड़ी देर के लिए भी बैठ के हम अगर धनी के चरण कमल को देखते हैं ना लाडले सुंदर साथ जी, तो धनी तो मेहरबान है, है ना? धनी तो कृपा के सागर हैं, मेहरों के सागर हैं। फकत जब चरण कमल की आस लेके, है ना, अपने आप को मिटा के, अपने आप को धनी के चरणों में समर्पित करके जब रूह धनी के चरणों में बैठती है ना, उस समय में धनी का मिलन होता है लाडले सुंदर साथ जी। और जब धनी का मिलन रूह के साथ होता है ना, उस समय में आंसुओं की झड़ी लग जाती है लाडले सुंदर साथ जी। फिर नहीं पता लगता कि रात के कितने बज गए और रात्रि के कितने बजे तक रूह अपने धनी का इश्क रसपान करती है, उनके इश्क में, उनके लाड में, उनके प्यार में डूब जाती है। और जब हृदय विरह से ओत प्रोत हुआ हो, उस समय में चरण कमल हम देखेंगे ना, तो उस समय में चरणों की झलक, चरणों का नूर हमारे हृदय के अंदर अपने आप आ जाता है सुंदर साथ जी। धनी क्या चाहते हैं? धनी चाहते हैं कि बैराग, मेरी रूह को माया से बैर हो जाए और मेरे से राग हो जाए। और जब बैराग हो जाता है ना सुंदर साथ जी, उस समय में फकत धनी रह जाते हैं दिल के अंदर। और जब धनी सिर्फ दिल के अंदर होंगे तो जो दिल में रहेगा ना वही तो दिखेगा। जिसकी सोच सारा दिन दिल के अंदर चलती रहे, जिनके बारे सारा दिन हम प्रीतम के बारे में सोचते रहे। एक बात और है सुंदर साथ जी, हम जिसके बारे में सोचते हैं ना, हम उनके जैसे बन जाते हैं, क्योंकि उनकी वाइब्रेशन हमारे अंदर आती है लाडले सुंदर साथ जी। हम जिस स्वरूप के लिए सोचेंगे ना सारा दिन, आप प्रैक्टिकल करके देख लेना, अगर किसी इंसान के लिए सारा दिन सोचोगे ना, उस इंसान के माइंड में, दिमाग में कितनी उथल पुथल है वो हमारे अंदर भी होने लग जाएगी, क्योंकि जैसा उसका दिमाग चल रहा था ना, हमने उसके बारे में सोचना शुरू किया, वही उथल पुथल हमारे अंदर भी चलने लग गई।
और अगर हम अक्षरातीत नूर जमाल अपने प्रीतम के लिए सोचेंगे तो प्रीतम के लिए सोचते हुए जो प्रीतम का हृदय मेहरों के सागर से भरा हुआ है, जो प्रीतम के दिल में चल रहा है ना सुंदर साथ जी, वही हमारे दिल में चलने लगेगा। हम जिस जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं। जिसके बारे में सोचते हैं हम सारा दिन, हम उनके जैसे बन जाते हैं। ये बिल्कुल प्रैक्टिकल बात है सुंदर साथ जी। तो हमें सोचना किन के लिए है? हमें धनी के लिए सोचना है। कभी उनके वस्त्रों के लिए सोचें, है ना? कभी आभूषणों के लिए सोचें, कभी उनकी सूरत देखने लग जाए मनमोहिनी सी, है ना? कभी उनके केश को देखें, कभी हम उनके नेत्रों को देखें, है ना? कभी उनकी मुस्कुराहट को देखें, उनके स्वरूप को हम देखते जाएँगे ना सुंदर साथ जी, जिनका स्वरूप हमारे हृदय के अंदर छाया रहता है ना, जो भी कोई हृदय के अंदर रहता है ना सुंदर साथ जी, हम उसके जैसे बनते जाते हैं, बनते जाते हैं। और अगर सारा दिन श्री राज जी का स्वरूप, शोभा, श्रृंगार, उनके चरण कमल हमारे हृदय के अंदर रहें, एक मिनट के लिए अगर कोई आए तो हम उसको धक्का मार के बाहर निकाल दें, कुछ भी गंदगी हृदय में आने लगे <coughs> तो हम उसको बाहर निकाल दें। और हृदय के अंदर सिर्फ श्री राज जी महाराज का स्वरूप, शोभा, श्रृंगार सारा दिन हम देखते रहे। लाडले सुंदर साथ जी जिनको सोचेंगे, जिनको देखेंगे, जिनके बारे में एहसास करेंगे, तो उनकी दिल की धड़कन तेज हो जाती है। हम जिनको याद करते हैं ना, उनकी धड़कन तेज हो जाती है और उनको पता लगता है कि मुझे कोई याद कर रहा है। और जब रूह धनी को याद करे, धनी के बारे में सोचती रहे और धनी को देखती रहे, आप विचार करो, हम थोड़ी देर के लिए लगातार किसी को देखें तो वो बिना बुलाए वो हमारी तरफ देखने लग जाएगा, भाई क्या हुआ। आप कुछ मत बोलो, कुछ भी ना बोलो, सिर्फ किसी को लगातार देखने लग जाओ, वो खुद पूछेगा क्या हुआ, है ना। और अगर हम लगातार धनी के नेत्रों में नेत्र डाल के उनके चरण कमलों को देखें, उनके स्वरूप को देखें, शोभा को देखें, श्रृंगार को देखें, जब जब टाइम मिले तब तब देखें, जब हम फ्री हो जाएं तब देखें, अकेले बैठे हो तब देखें। तो लाडले सुंदर साजी, ये स्वरूप, ये शोभा, ये श्रृंगार, ये प्यारे प्यारे दुल्हा प्रीतम, हमें पता ही नहीं लगेगा हमारे हृदय के अंदर कब आ गए, है ना। पर सबसे पहले हमें चरणों में प्रणाम करना है, है ना। सबसे पहले चरणों में कर प्रणाम, सिंहासन पर बैठे हैं श्यामा श्याम। भाई सबसे पहले चरणों में कर प्रणाम, सिंहासन पर बैठे हैं श्यामा श्याम। कुछ बोल तू दिल खोल तू, दिल खोल तू, कुछ बोल तू। करनी ऐसी कर वही जो फुरमाई हक ने सही। करनी ऐसी कर वही जो फुरमाई हक ने सही। पीले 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 हक जाम पीले, जाम पीले मर कर जीले। पीले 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 हक जाम पीले, जाम पीले मर कर जीले, है ना। तो लाडले सुंदर साथ जी, सबसे पहले चरणों में हम प्रणाम करें। प्रणाम करते हुए इन चरण कमल का अनुभव करें तो वो चेतनता, वो सुगंध, वो नरमाई हमारे हृदय में अपने आप आने लग जाएगी। हमारा हृदय आनंदित हो जाएगा सुंदर साथ जी, है ना। आइए सुंदर साथ जी, समय हो चुका है, हम चौपाई दोहराते हैं। <clears throat> एक छोटे नख की रोशनी, ऐसा तिनका नूर, आसमान जिमी के बीच में, जिमी जरे जरा भई सब सूर, जिमी जरे जरा भई सब सूर। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, आप कमेंट करके बताया तो करो, कोई मैसेज लिख के बताया तो करो कि आपको चर्चा के अंदर कितना आनंद आ रहा है, आपकी आत्मा कितनी आनंदित हो रही है। आप मुझे लिख के मैसेज करके बताया तो करो।
कि हमें वाणी चर्चा के अंदर धनी के स्वरूप में, शोभा में, श्रृंगार में कितना आनंद आ रहा है, है ना। और आप एक काम रोज भूल जाते हो। रोज धनी जी आपको आदेश देते हैं, हुक्म देते हैं कि आप एक पक्का नियम बना लो कि हमें वाणी चर्चा को शेयर करना ही करना है। हमारी रंजना जी अरोड़ा है ना जो दिल्ली से, वो सारे व्हाट्सएप के ग्रुप पर वाणी चर्चा सभी ग्रुपों में डालती हैं और फेसबुक पे भी वो रोज सब सुंदर साथ को शेयर करती हैं। आप पूछो रंजना जी अरोड़ा से, उनके ऊपर कृपा पल पल कितनी बढ़ती चली जा रही है, है ना सुंदर साथ जी। तो हम जितनी ये वाणी चर्चा शेयर करेंगे, हम जितना सुख किसी रूह को देंगे, उससे सौ गुना सुख लौट के हमारे जीवन में आएगा सुंदर साथ जी। हम जो बांटेंगे, जो देंगे, वही हजार गुना बढ़ के हमारे पास आता है। तो हमारी ये ब्रह्मवाणी चर्चा हमारे मोबाइल में है, तो हम ये सबको शेयर करें, सबको बांटें, ताकि हजार गुना सुख हमारी रूह को मिले, है ना सुंदर साथ जी। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री बाबा दयाराम साहिब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज श्री ज्वारदास साहिब आपकी सदा ही जय, तीनों पुरी धाम की जय, आज के आनंद की जय। आप जो मैसेज करोगे ना, वो मैं फेसबुक पे डालूंगी कि आपको वाणी चर्चा सुनते हुए कैसा आनंद आ रहा है, आपका जो अनुभव हो ना वो लिख के भेजना और फिर मैं उसको फेसबुक पे शेयर कर दूंगी। ठीक है सुंदर साथ जी। पर आप सभी अपने अपने भाव लिख के भेजना, ठीक है। प्रणाम जी।